Hey guys, welcome to Success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं DFCCIL की अपकमिंग रिक्रूटमेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, DFCCIL यानी कि dedicated freight corridor corporation of India limited एक इंडियन रेलवे का विभाग है, भारतीय रेलवे का, जिसमें टोटल गुड्स ट्रेन चलाई जाती है, इसको बोलते हैं DFCCIL। यानी ये टोटली डेडिकेटेड है फ्रेट कॉरिडोर। ये एक बहुत ही बेहतरीन रेलवे की जॉब है। अगर आपको रेलवे में जॉब्स मिलती है और आपको DFCCIL में जॉब्स मिलती है तो that's great, कहीं ज़्यादा बड़ा अच्छा, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपका DFCCIL, क्योंकि एकोमोडेशंस की सुविधा, सैलरी एंड प्रमोशंस की सुविधा कहीं ज़्यादा मिलती है रेलवे की तरफ से। तो गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए, क्योंकि DFCCIL में लोको पायलट की भर्ती आने वाली है। आपको पता है कि ALP रिक्रूटमेंट जो है वो DFCCIL में भी निकलती है। जैसे जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्टें होती है ना, उसे टेक्नीशियन एंड JE की पोस्ट मानते हैं आप लोग, तो यही रिक्रूटमेंट होती है यहाँ पर ALP की DFCCIL में। और टोटली मैं बात करूंगा इस पे कि कितनी पोस्ट अभी इस पे खाली है, क्योंकि मैंने इस पे खुद RTI लगाया था एक महीना पहले, हालांकि उस RTI का जवाब मुझे मिला नहीं है। मैं आज की डेट में दोबारा RTI लगाया हूँ, फिर आपको वीडियोस ये क्रिएट कर रहा हूँ, लेकिन अभी क्या है DFCCIL जवाब नहीं दे रहा है। एक्चुअली हो सके इलेक्शन का चक्कर हो, but does not matter. Vacancy 2024 में आपकी आने वाली है DFCCIL की तरफ से ALP, मस्त वैकेंसीज होगी। टोटल 2600 से भी ज़्यादा पोस्ट हो सकती है, हो सके ये पोस्ट 3000 हो जाए, क्योंकि ये 2600 पोस्ट ये आपको पहले खाली थी, इतनी पोस्ट है, जहां पर ITI student and diploma student बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी लेकर आने वाली है DFCCIL आप सभी कैंडिडेट के लिए। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज देखेंगे इसमें ए टू जेड कि ALP की जब इसमें वैकेंसीज आती है, कौन कौन से ट्रेड, कौन कौन से ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं, क्या सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न होता है, और मैं आपको प्रीवियस RTI का प्रूफ आपको दिखाऊंगा कि कितनी रिक्रूटमेंट एक्चुअली में आने वाली है DFCCIL में ALP की, कितना खाली है। सिर्फ ALP की नहीं आएगी, इसमें MTS की भी वैकेंसीज होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, और इसी तरह जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़े रहें एंड टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लें। देखिए गाइस, दो चीज़ मैं बता देता हूँ। एक महीने पहले मैंने DFCCIL में RTI लगा था, लेकिन उसका कोई भी मुझे जवाब नहीं मिला। दोबारा से उनके द्वारा सेंड कर दिया जाता, यही 13 फरवरी 2024 वाला, जो एक RTI द्वारा पूछा गया था कि टोटल अभी कितने पोस्ट खाली है असिस्टेंट लोको पायलट की, जो ALP की रिक्रूटमेंट आती है, तो उनके द्वारा डायरेक्टली जवाब दिया गया था। आप देख सकते हैं कि 2612 पोस्ट खाली है ALP की, और अलग-अलग पोस्ट की भी खाली है। यहाँ पर MTS की भी पोस्ट खाली है, 600 से भी ज़्यादा पोस्ट, लेकिन हम यहाँ पर डेडिकेटेड करने वाले हैं ओनली ALP की वैकेंसीज को। तो ये देख सको कि 2023 तक ये वैकेंसी खाली थी, वैकेंट पोस्ट थी 2612 ALP की। लेकिन अभी जो हाल में मैं बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली अभी RTI का मैंने फिर लगा, बट मैं भी रिप्लाई नहीं मिल सकता क्योंकि इलेक्शन है और आचार संहिता लागू हो चुका है, तो जो भी होगा वो आपको आफ्टर मई के बाद ही देखने को मिल सकता है या फिर आफ्टर जून के बाद, जून के बाद ही देखने को कुछ मिल सकता है जुलाई अगस्त में। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जब रिक्रूटमेंट आएगी, घबराइए नहीं, श्योरली है 2024 में आपकी असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी DFCCIL 100% निकालेगी, क्योंकि ये वैकेंट चार साल से कोई भी वैकेंसी नहीं निकाली गई है। 2020 में वैकेंसी आई थी, उसके बाद कोई भी रिक्रूटमेंट नहीं आई है DFCCIL की तरफ से। ALP की, जूनियर एग्जीक्यूटिव की आई है, ALP की नहीं आई है। तो उसके लिए तो आप तैयार रहिए और इसके रिगार्डिंग आपको कुछ डाउट है तो आप खुद भी RTI लगा के पूछ सकते हैं, वहाँ पर 100% जवाब मिल जाएगा आचार संहिता के बाद कि कितनी पोस्टें खाली है। ओके, और यहाँ पर मैं एक्चुअली लास्ट में आपको बता दूंगा कि कब तक आने की संभावना है, कोई गारंटी नहीं है यार, क्योंकि RTI का रिप्लाई अभी तक मिला नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा कि कब तक आ सकती है DFCCIL की रिक्रूटमेंट। देखिए ये मैं आपको कुछ रिक्रूटमेंट के अनुसार बताने वाला हूँ पोस्ट, जिसके अनुसार आपको पता चलेगा एक्चुअली में कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल होते हैं, क्या क्वालिफिकेशंस मांगा जाता है और इनका सिलेबस क्या होता है। ये प्रीवियस नोटिफिकेशन है, 2020 के बाद कोई भी ALP की वैकेंसी DFCCIL में नहीं आई है। जितने भी ITI स्टूडेंट, डिप्लोमा स्टूडेंट, अगर आपको पता नहीं है तो मैं फिर बोल देता हूँ, DFCCIL में ALP loco pilot की वैकेंसी आती है, ये नहीं कि सिर्फ रेलवे में निकलती है। और इसमें भी जब भी निकलेगी ज़बरदस्त वैकेंसी आएगी, लगभग लगभग मान के चलो कि 3000 के करीब आपकी वैकेंसी होगी सिर्फ ALP की। अब चलिए थोड़ा प्रीवियस नोटिफिकेशन को डिस्कस कर लेते हैं किस प्रकार रिक्रूटमेंट होती है। यहाँ पर तीन चार तरह की रिक्रूटमेंट होती है, जैसे देख सकते हैं असिस्टेंट लोको पायलट 1306 पोस्ट पर वैकेंसी आई थी पहले, और लोको पायलट की भी वैकेंसी थी वो 1306 पोस्ट पर। अप्रॉक्सीमेटली देखो तो 2612 ये जो वैकेंसी थी, और वही वैकेंसी अभी भी वैकेंट पोस्ट निकल रही है 2612, और सेम रिक्रूटमेंट निकल सकती है आपकी 2024 में। फिर होता है एक लोको इंस्पेक्टर की 86 पोस्ट पर, एक क्रू कंट्रोलर की वैकेंसी थी सत्रह सत्तर पोस्ट पर, सत्ताईस सौ कुछ वैकेंसी निकाली गई थी 2020 में, और इस बार कितनी आएगी अप्रॉक्सीमेटली 3000 प्लस वैकेंसीज निकलेगी 2024 में। यहाँ पर मैं ALP की मैं बात करूँ असिस्टेंट लोको पायलट की और सीनियर असिस्टेंट लोको पायलट की, तो इसका जो ग्रेड पे होता है पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार होता है, और सीनियर लोको पायलट की ये भी अट्ठाईस हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार होता है। ये सोचो 2020 का पे लेवल है, अगर आपकी 2024 में आपकी ये नोटिफिकेशन आती है तो आराम से यही सैलरी आपकी उनतीस हज़ार से लेकर अठहत्तर हज़ार के करीब पहुंच जाएगी, यही वैकेंसी यही ग्रेड पे। तो आप समझ रहे हो कि कितनी वैकेंसीज वैकेंट होगी और कितनी अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी। इसकी एकोमोडेशंस देखो ना यार, एसएससी सीजीएल वालों को जो सुविधा मिलता है ना, रूम मिलता है ना, वैसा रूम आपको मिलती है। अगर आप यूट्यूब पे भी खोलोगे ना तो एकोमोडेशंस मिल जाएगी। आप चेक कर सकते हैं कि लोको पायलट DFCCIL में कितनी सुविधा आपको मिलती है। रेलवे से कई गुना अच्छा ज़्यादा जॉब है ये।
अब थोड़ा सा ट्रेड देख लो कि एक्चुअली में कौन सा ट्रेड का कैंडिडेट या फिर ब्रांच के जो डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जो एलपी की रिक्रूटमेंट आती है, एक्चुअली डिपार्टमेंट इसका होता है इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल, दो ही डिपार्टमेंट होता है, अलग कोई डिपार्टमेंट नहीं, क्योंकि गुड्स ट्रेन चलती है, कोई पैसेंजर ट्रेन इसकी नहीं चलती है, ओनली गुड्स ट्रेन चलाती है DFCCIL, जो सामान ट्रांसपोर्टेशन का काम हो गया। तो इसमें कौन एलिजिबल होता है? First of all tenth pass plus ITI होनी चाहिए, ITI completed act apprenticeship in armature and oil vendor, यानी सिंपल अगर आपने अप्रेंटिसशिप भी कर रखी हो टेंथ पास करके तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अथवा आईटीआई के कैंडिडेट तो अप्लाई कर ही सकते हैं। ट्रेड देख लो, जो आपका जैसे कॉइल वेंडर मैंने बताया, इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की, फिटर की, हीट इंजन की, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की, मशीनिस्ट की, मैकेनिक डीजल की, mechanic motor vehicle, mill wright maintenance mechanic, उसके बाद mechanic radio and TV, RNAC and tractor mechanic, turner, wireman. Okay, तो जितने भी सारे आईटीआई का ट्रेड का मैंने नाम लिया है, ये सारे ट्रेड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जब भी वैकेंसी आएगी यहाँ पे। तो डिप्लोमा के कैंडिडेट भी एलिजिबल होते हैं, तो डिप्लोमा में mechanical, electrical, electronics, automobile engineering, यही चार ब्रांच के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो डिग्री किए हुए होते हैं, अगर आपने डिप्लोमा टू डिग्री किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अथवा वैसे आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं विदाउट डिप्लोमा। 18 से 30 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जब भी रिक्रूटमेंट आएगी then age relaxation इसमें होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ कवर कर चुका हूं कि एएलपी की वैकेंसीज आपकी निकलने वाली है 2024 में, और अप्रॉक्सीमेटली 3000 करीब आपकी वैकेंसी होगी, क्योंकि 2612 Post तो दो हज़ार जो तेईस में डेटा जारी किया गया था उसके रिकॉर्डिंग जारी की गई है। अभी आरटीआई का रिप्लाई नहीं मिला है, देखते हैं रिप्लाई मिलते हैं मैं आपको कंफर्म बता दूंगा, लेकिन कंफर्म है आप तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि 2024 में आपकी DFCCIL की तरफ से अच्छी खासी रिक्रूटमेंट आएगी। और ये वैकेंसी करीब करीब वैकेंसी आएगी तो नवंबर, अक्टूबर से नवंबर के मंथ में DFCCIL notification जारी करेगी, और दो नोटिफिकेशन कंफर्म जारी होगा। एक आपका होगा एमटीएस का, आ, आपकी जो एमटीएस बोले तो ग्रुप डी लेवल वन का Post, इसमें ग्रुप डी Post बोला जाता है, एमटीएस Post बोला जाता है ग्रुप डी को DFCCIL में। और दूसरा आपका एएलपी का, एएलपी का ट्रेन ऑपरेटर के नाम से आ सकता है या फिर एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट की। ओके, तो मस्त रिक्रूटमेंट होगी यार असिस्टेंट लोको पायलट की, करीब करीब छब्बीस हजार से तीन हजार के बीच में वैकेंसी। तो तैयारी शुरू कर दो, 2024 में इलेक्शंस के बाद कई सारी डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसीज निकलने वाली है। ओके, तो ये समरी वीडियो है। अगर आप सिलेबस की वीडियो चाहते हैं तो मैं आपके लिए एक सेपरेट सिलेबस की वीडियो लेकर आ जाऊंगा, जिसमें DFCCIL ALP का सिलेबस कवर करूंगा, तो आप आराम से इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। होपफुली सब कुछ मैंने डिटेल वाइज कवर किया है, कुछ एक्स्ट्रा डाउट है कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।